आप अपने मोबाइल फोन से एकदम DSLR जैसे फोटो कैसे क्लिक कर सकते हैं एकदम HD में एकदम परफेक्ट बलर के साथ आप जब अपने मोबाइल से फोटो को क्लिक करोगे जैसा मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा उस टैप का प्रोसेस करने के बाद जब आप किसी को फोटो दिखाऊंगे तो वह कहीं नहीं सकता कि यह फोटो मोबाइल से क्लिक हुआ है तो आज का यह वीडियो बहुत जादा मज़िदार है तो वीडियो में बने रही है एंग तक एंड मैं आपके साथ शेयर करने वाणा हूँ बहुती मज़िदार ट्रिक तो अब ज़ादर में इसना करते हूँ वीडियो को स्टाट करते हैं Let's do it सबसे पहले आपको क्या करना है सबसे पहले आपको कोई भी location ढून लेनी है जैसे ही आपको location पसंद हो उस टाइब की आप location पर जा सकते हैं और जाने के बाद आप वहाँ पर photo को click कराएं and photo को click कराते time आपको कुछ बाते ध्यान में रखनी होगी जैसे की जो मैं photo को click करा रहा हूँ इस जगा में मतलब की trees भी है and trees के साथ white आसमान भी है तो आप कोई भी location पर जाए and ऐसी चीज फाइंड करें जहां पर आपको background में कोई चीज मिले tree मिले, buildings मिले, कुछ भी मिले and उसके साथ साथ आपकी hairs वाले area में आसमान आपको ज़रूर मिलना चाहिए ताकि आप perfect hair cutting उसमें कर पाए and hair cutting करने की ज़रूरती नहीं पड़ेगी अगर आपके पीछे background में आसमान होगा तो तो इस चीज का खास देहम लखें and ये चीज बहुत ये अच्छे से follow करें and उसके बाद आप एक दम perfect photography अपने mobile से कर सकते है and आगे का process क्या क्या होने वाला है तो आई हम देखते है so guys सबसे पहले आपको अपने phone से photo को click करना होगा and photo को सबसे पहले rotate करने के बाद आप कोशिश करें कि low angle से photo लें ताकि आपका photo और भी जादा professional लगे and उसके बाद आप अपने photo को low angle से click कराए and कोई भी pose जो आपको पसंद हो उसको click कराए and click कराने के बाद आप camera के सामने से हट जाए and एक background का photo ले ले and guys photo later time आपका जो भी photo ले रहा है उससे बोली अपना hand बिल्कुल भी shake ना करे and दोनों photo एकदम perfect ले and उसके बाद आपके दोनों photo कुछ इस type से दिखेंगे and guys सबसे पहले आपको अपने background को share करना होगा snap sheet application में and अगर आपके पास snap sheet application नहीं है तो आप play store से easily download कर सकते है and उसके बाद आपको यहां से directly share करना होगा snap sheet application में अपने photo को and share करने के बाद आपका photo यहां पर open हो जाएगा open होने के बाद आपको सबसे पहले pencil वाले icon में जाना है and lens blur option में जाना है and lens blur option के अंदर जाने के बाद आपको सबसे पहले करना होगा swipe up and wignet strength पर click करने के बाद आपको यहां से बिलकुल minus कर दिना होगा ताकि आपकी जो outside होती है वो black बिलकुल भी ना हो उसके बाद आपको यह जो गोले मिलेगा इस गोले को आपको pinch करना होगा and जहाँ पर आप खड़े हुए थे वहाँ पर इसका focus set करना होगा जिस type से camera focus करता है तो जहाँ पर आप खड़े हुए थे बिलकुल आप अपने पैरों के पास एकड़म perfect focus यहाँ पर set कर दीजिए जैसा आपको ठीक लगे तो जिस type से मैं कर रहा हूँ इस type से आप same कर सकते हैं इसके बाद आपका एकड़म perfect focus यहाँ पर set हो जाएगा आप शेयर वाले आइकन पर क्लिक किजिए उसके बाद आपका image easily save हो जाएगा तो save होने के बाद आप हमको या तो आपको pixart या फिर pixie pro में से कोई भी एक application यूज करना है तो हम चलते हैं तो गाइस मैं आ चुका हूँ pixie pro application में और यहाँ पर सबसे पहले हम इंपोर्ट करेंगे अपने background को एंड यह process आप pixart में भी कर सकते हैं अगर आपको वह जादा पसंद है तो उसमें कर सकते हैं लेकिन यहाँ पर high quality में हमारा सब कुछ हो जाएगा इसलिए मैं यहाँ पर यह यूज कर रहा हूँ तो सबसे पहले हम background को maximum size choose करने के बाद यहाँ पर रखतेंगे उसके बाद effect में चलकर insert picture में चलने के बाद आपको अपना photo लेना होगा जो अपना photo आपने खराया था तो normal photo जह हमारा होगा उसको यह जन्ते से प्हाइन कर लेते हैं उसके बाद हम अपना photo select करेंगे करने के बाद राइट पर क्लिक कर दे Abs breaths हो fix होने के बाद आपको eraser अरेजर पर क्लिक करने के बाद आपको eraser अभी चलेक्टरिक लिए बलष काली हें इसका अपने सेट कर garlic सकते हैं तो गाइस कंप्लीट होने के बाद यह एकदम परफेक्ट डियसलार जैसा शॉट लगेगा एंड इसके बाद अब हम इस फोटो को रीटच करेंगे तो रीटच करने से पहले एक्सपोर्ट कर लेते हैं हम इस इमेज को तो यहां से हमारा इमेज हो जाएगा सेव एंड अब हम चलते हैं लाइट रूम एप्लिकेशन में तो गाइस, हम ओपन हो चुके हैं लाइट रूम एप्लिकेशन में इस एप्लिकेशन के अंदर चलने के बाद सबसे पहले आपको चलना होगा थर्मा मीटर ओप्सफिन और इस ऑप्श्ण के अंदर जाने के बाद मैक्स टूल के चलेंगा से पहले green tone में जाएंगे इसकी saturation कम करेंगे इसके बाद yellow tone की saturation and blue tone की बिल्कुल saturation minus कर देंगे इसके बाद face वाला जो tone होती है इसकी भी saturation minus कर देंगे इसके बाद हमारा face हो जाएगा थोड़ा सा खराब लेकन यहां पर आपको चिंदर करने वाली बात नहीं है बस यहां से आपको कर देना अपने image को save and save करने के बाद हम फिर से चलेंगे अपने पिक्से प्रो एप्लिकेशन में सो गाइस हम ओपन हो चीके हैं पिक्से प्रो एप्लिकेशन के अंदर यहां पर हम इंपोर्ट करने वाले अपने simple वाल image को जो कि हमने blur किया था snap sheet application के अंदर तो simple वाला image पर एक बार और क्लिक करेंगे उसके बाद हमारी eraser सामने आ जाएगी तो जूम करने के बाद सबसे पहले eraser पर क्लिक करेंगे बलर वाला eraser brush लेंगे और इसकी strength को काफी कम करने के बाद आपको अपने face की tone वापस लेकर आनी है जो हमारी वहां से बिगड़ गई थी तो जहां पर भी हमारी skin है face की skin hand की skin सारी चीजें हमको एकदम perfectly वापस से repair कर लेनी है तो सबसे पहले हम face की करने के बाद अपने hand की कर लेंगे करने के बाद जो हमारे चीजे हम रिपेर कर लेंगे करने के बाद हांके क्लिक करने के बाद इस इमेंज को हम सेफ लेंगे हैं लाइट रूम में करें यहां पर हम अपनी इमेज को सब से पहले तोड़ा तोड़ा सा क्र Unter pasa ताकि आप अच्छे से Instagram पर upload कर सकें तो आपको एकदम perfectly इसको crop कर लेना होगा and crop करने के बाद आप right पर click कर दीजिए उसके बाद सबसे पहले हमको चलना होगा effect option के अंदर and split tone option के अंदर चलना होगा and shadows आपको जो मिलता है shadows वाला point वो आपको blue tone की side में लेकर आना होगा जिस type से मैं लेकर आ रहा हूँ same यही पर आप screenshot ले सकते हैं and this point को लाकर यही पर set कर दीजिए and उसके बाद आप temperature में चलिए and उसके बाद अपनी skin tone की luminance बढ़ाईए luminance बढ़ाने के साथ साथ आप हलकी से saturation भी बढ़ा सकते हैं लेकिन जादा नहीं बढ़ानी हलकी सी ही बढ़ानी है and luminance अच्छी खासी आप बढ़ा दीजिए उसके बाद बस आप इसको blue tone में चलिए and blue tone की भी आपको luminance बढ़ा देनी है and उसके बाद done कर देना है done करने के बाद आपको sun वाले icon में चलना है and आपको white option की whiteness थोड़ी सी बढ़ा देनी है and इसके बाद आपका image हुजाएगा ready तो आप इसको save कर सकते हैं and आप आप देख सकते हैं कि हमारा पहले photo कैसा था and आप कैसे था तो मैं आपको दिखाता हूँ before and after so guys आप देख सकते हैं before and after हमारे image को हमारे image में क्या-क्या qualities आ गई है retouch करने के बाद and सारक कुछ process करने के बाद हमारा image बहुत ज़्यादा बड़ी हो चुका है तो I hope कि आज कर वीडियो आपको पसंद आया होगा वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक जरू करें मैं मिलता हूँ ऐसे किसी मज़िदार वीडियो में तब तक के लिए goodbye and take care